So hello guys welcome back my YouTube channel afzal khan reels. तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि दाढ़ी के ऊपर waxing कैसे करते हैं। तो गाइस बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक वॉच करना, मैं आप लोग को Step-by-Step दिखाऊंगा किस तरीके से हम दाढ़ी के ऊपर वैक्स करते हैं। तो इस भाई के हम करेंगे यहाँ पे दाढ़ी पे वैक्स, आप लोग देख सकते हो थोड़े थोड़े यहाँ पे बाल है भाई के, यहाँ पे हम करेंगे waxing. तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच करना, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो दोस्तों वैक्स करने से पहले आप लोगों ने अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर जो अच्छे तरीके से पाउडर को लगा लेना है। अगर आप लोग हाथ से लगा रहे हो तो हाथ से भी ठीक रहेगा और ज़्यादातर तो आप लोग ब्रुश से ही लगाए, उससे ही ज़्यादा बेटर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद गाइस आप अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर वैक्स लगाने से पहले अपने हाथ के ऊपर लगा करके चेक कर ले कि कहीं ज़्यादा गर्म वैक्स तो नहीं है, और वरना वहाँ पे क्लाइंट का जो है फेस जल जाएगा। ठंडी होने पर ही क्लाइंट के फेस के ऊपर जो waxing को अप्लाई करें। अब गाइस आप लोग देख सकते हो जिस तरीके से मैं यहाँ पे वैक्स को अप्लाई कर रहा हूँ, आप लोगों ने कुछ इसी तरीके से जो वैक्स को अप्लाई करना है। अगर आप लोग अपने किसी क्लाइंट की बीड के ऊपर यानी दाढ़ी के ऊपर waxing लगा रहे हो, आप लोगों ने नीचे से ऊपर की तरफ वो लेकर के जाना waxing को और उसी तरीके से आप लोगों ने वैक्स को लगाना है। इससे क्या होगा कि आप लोग के जो क्लाइंट के दाढ़ी के बाल रहेंगे वो अच्छे तरीके से वैक्स के बीच में फंस जाएंगे और अच्छे तरीके से जो बाल वो जड़ से निकल जाएंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो जिस तरीके से मैं यहाँ पे वैक्स लगा रहा हूँ, आप लोगों ने सेम इसी तरीके से वैक्स को जो है लगाना है। तो दोस्तों अगर आप लोग यहाँ तक आ गए, वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि इसके ऊपर मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ फ्यूचर में लाने वाला हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे ग्राहक के जो यहाँ पे 80% काम जो अभी कंप्लीट हो गया है। अब मैं आप लोगों को आगे दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो है वैक्स को उखाड़ना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कैसे मैं लगा रहा हूँ, सेम टू सेम आप लोगों ने इसी तरीके से अपने क्लाइंट के भी यहाँ पे waxing को अप्लाई करना है। तो अब यहाँ पे जो है हमारा लग के कंप्लीट होने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंप्लीट हो गया है। अब आप लोगों ने जो इसको कुछ देर के लिए एक मिनट या दो मिनट के लिए आप लोगों ने इसको लगा के यहाँ पे जो है छोड़ देना। वैसे तो आप लोग को ज़्यादा देर छोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, साथ के साथ ये सूख जाएगी। अब हम इसको उखाड़ेंगे।
तो दोस्तों वैक्स यहाँ पे जो हमारी थी पूरी अच्छी तरीके से लगी है। गाइस आप लोगों ने इसको सिर्फ एक मिनट या दो मिनट लगा के छोड़ देना, उससे क्या होएगा कि ये जो ना सूख जाएगी, ठीक है। जब इस तरीके से सूख जाएगी, अब हम गाइस इसको उखाड़ना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए गाइस करते हैं वैक्स को उखाड़ना स्टार्ट।
तो दोस्तों वैक्स को निकालने के लिए आप लोगों ने एक हैंड से जो स्किन को खींच लेना है और दूसरे हैंड से जो है वैक्स को खींचना स्टार्ट कर देना है। अब गाइज़ आप लोग यहाँ पे इस चीज़ का खास ख्याल रखना कि आप लोग वैक्स निकालते समय कभी अपने क्लाइंट की स्किन को अपने नाखूनों के बीच में ना ले आए, उससे जो है वहाँ पे ज़ख्म हो सकता है। तो दोस्तों इस चीज़ का खास ख्याल रखना। और जब भी दोस्तों आप लोग वैक्स निकालो तो दूसरे हाथ से जो है उस जगह को थोड़ा सा प्रेस कर देना। इससे क्या होगा कि क्लाइंट को जो है पेन यहाँ पे कम होएगा, यानी कि दर्द नहीं होएगा, थोड़ा ही दर्द होएगा। अब दोस्तों इसी तरीके से आप लोगों ने दूसरी साइड से भी ये क्लाइंट की जो वैक्स को रिमूव करना है और साथ के साथ जो है आप लोगों ने अपने क्लाइंट की स्किन को भी वहाँ पे प्रेस करते रहना है ताकि वहाँ पे दर्द कम हो। तो गाइस यहाँ पे हमारे क्लाइंट की जो है वैक्स निकल चुकी है और अब आप लोग देख सकते हो कितने यहाँ पे बाल जो है भाई के रिमूव हो चुके हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पे जो है थोड़े बहुत जो बाल रह गए हैं उसको हम लोग क्या करेंगे कि दोबारा से जो है वैक्सिंग लेंगे और उसको अच्छे तरीके से जहाँ जहाँ पे बाल हमारे छूटे हुए हैं वहाँ पे ही हमने सिर्फ उस वैक्सिंग को अप्लाई करना है और किसी जगह पे आप लोगों ने वैक्स को अप्लाई नहीं करना है। इससे जो है स्किन जल भी सकती है। तो गाइस जिस तरीके से मैं यहाँ पे वैक्स को रिमूव कर रहा हूँ, आप लोगों ने भी कुछ इसी तरीके से वैक्स को रिमूव यहाँ पे करना है। अब गाइस मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि जब हम लोग मतलब कि वैक्स लगा लेते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कहीं कहीं पे जो है छोटे छोटी मात्रा में हमारी वैक्स यहाँ पे लग रही है, इसको कैसे निकालना है। तो दोस्तों इसको निकालने के लिए आप लोगों ने जो है आपके पास जो लकड़ की स्टिक रहेगी या जो भी आप लोगों के पास स्टिक रहेगी उसके ऊपर आप लोगों ने हल्की सी वैक्स को लेना है और वहाँ पे वापस साफ़ उसको कर देना है स्टीमर के अंदर ही। और जिस तरीके से मैं यहाँ पे चिपका चिपका के जो है उन छोटे-छोटे वैक्स के टुकड़ों को निकाल रहा हूँ, इसी तरीके से जो आप लोगों ने भी उसको चिपचा, चिपका चिपका के जो है वैक्स के छोटे-छोटे टुकड़ों को इस तरीके से यहाँ पे रिमूव करना है। अब गाइस मैं आप लोगों को बताता हूँ आगे का प्रोसेस। तो दोस्तों जब हमारा ये काम कंप्लीट हो जाएगा तो क्या हो, होता है कि क्लाइंट के जो है जलन होने स्टार्ट हो जाएगी। तो उस जलन को ख़त्म करने के लिए आप लोगों ने क्या करना है, मार्केट के अंदर जो एक निखार नाम की क्रीम आती है जो कि बहुत ही ठंडी क्रीम होती है, आप लोगों ने उस क्रीम को लेना है। और इस क्रीम को लेने के बाद गाइस आप लोग ये आप लोग देख सकते हो इस क्रीम को लेना है और आप लोगों ने अपने जो क्लाइंट के फेस के ऊपर जो जहाँ जहाँ पे आप लोगों ने वैक्सिंग को अप्लाई किया है वहाँ वहाँ पे आप लोगों ने अच्छी तरीके से जो है इस क्रीम को अप्लाई करके छोड़ देना है। और कम से कम आप लोगों ने 20 मिनट तक अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर इस क्रीम को अप्लाई करके छोड़ देना है ताकि वहाँ पे जितनी भी जलन हो। और जब हम वैक्स लगाते हैं तो गाइस क्या होता है कि वहाँ पे चेहरा जो है हमारा गर्म हो जाता है, तो गाइस ये क्रीम ठंडी होती है तो ये वहाँ पे जो गर्मी भी ख़त्म कर देती है और जलन होना भी वहाँ पे बंद हो जाता है। तो इससे जो है ग्राहक को, क्लाइंट को बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील होएगा। उसके बाद गाइस आप लोगों ने 15 से 20 मिनट रखने के बाद अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर आप लोगों ने पानी मारना है और पानी मारने के बाद अच्छी तरीके से जो वहाँ पे इस क्रीम की मसाज आप लोगों ने दे देनी है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो जिस तरीके से यहाँ पे मैं अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर मसाज दे रहा हूँ, आप लोगों ने भी कुछ इसी तरीके से अच्छे तरीके से हल्के हाथ से यहाँ पे अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर मसाज देनी है। ज़्यादा ना रगड़ना, क्योंकि ज़्यादा रगड़ने से क्या होगा कि वहाँ पे जो स्किन है ड्राई हो जाएगी, छाले भी हो सकते हैं, दाने भी हो सकते हैं। तो इस चीज़ का आप लोगों ने खास ख्याल रखना है। बिल्कुल हल्के हाथ से आप लोगों ने अपने जो क्लाइंट के फेस के ऊपर जो है इसकी मसाज देनी है। अब दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ, ये मसाज देने के बाद आप लोगों ने सबसे लास्ट में अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर क्या लगाना, जिससे कि आप आपके क्लाइंट का फेस ना तो ड्राई हो, ना वहाँ पे दाने निकले और अच्छे तरीके से जो आपके क्लाइंट की जो स्किन है बिल्कुल चमक चमक आ जाए स्किन के अंदर। तो यहाँ पर भी मैं जो क्लाइंट का फेस यहाँ पे अच्छे तरीके से मैंने साफ़ कर दिया टॉवल से। अब साफ़ करने के बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ कौन सा जो हमने यहाँ पे क्रीम अपने क्लाइंट के फेस के ऊपर लगानी है। तो दोस्तों ये है एलोवेरा का लोशन, ये आप लोगों को मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, आप लोगों ने ये ले लेना है। और जब भी आप अपने किसी भी क्लाइंट के वैक्सिंग कर रहे हो फेस के ऊपर या पूरे फेस के ऊपर या बियर्ड के ऊपर, तो गाइज़ आप लोगों ने अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद जो है एलोवेरा का जो यहाँ पे लोशन है वो अच्छे तरीके से जो अप्लाई कर देना। इससे क्या होगा कि आपके क्लाइंट के फेस के ऊपर ना ही ड्राइनेस आएगी और ना ही वहाँ पे जो है दाने वगैरह निकलेंगे। तो गाइज़ मैं तो एलोवेरा का पैरारूट्स का यहाँ पे इस्तेमाल करता हूँ, आप किसी भी ब्रांड का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। तो आप दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो लास्ट रिजल्ट है कितना अच्छा यहाँ पे आया है। आई होप गाइज़ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना।